मैं लड़ती हूँ, लड़ सकती हूँ, मैं कुछ भी कर सकती हूँ कॉंग्रेस ने यू भी चुनाओं के लिए 125 उम्मेदवारों की पहले लिस्ट चारी कर दी है इस लिस्ट में 50 महिलाओं को टिकेट दिया गया इन महिलाओं में प्रियंका ने पिछले दिनों कई माबलों में चर्चित रही महिलाओं को टिकेट दिया है इमें उन्नाओं रे पिर्टा की मा आशा सिंग को प्रताशिक गुशित करते हुए कहा गया की उन्नाओं गैंग रे पिर्टा की मा है हमने उन्हें मौका दिया वे अपना संघर्ष जारी लखे जिस सत्ता के जरीये उनकी बेटी के साथ अत्याचार हुआ था उनके परिवार को बरबादी की कागार पर लाकर खड़ा कर दिया गया वही सत्ता से वे हसल करें वही लखनव, NRC, CAA में महिलाओं के लिए आवाज बलंद करने वाली सदफ जाफर का नाम भी शामिल है प्रियंका ने कहा सदफ जाफर ने CAA NRC के वक्त संघर्ष किया सरकार ने इसके बदले फोटो पोस्टर में छपआ कर उन्हें प्रतारित किया मिरा संदेश है अगर आप के साथ अत्याचार हुआ आप अपने हक के लिए लड़े इसके साथ ही प्रियंका गादी ने आगे फरुखाबास से लुईस हुलशीद को भी अपने उम्मेदवारों के लिस्ट में शामिल किया है प्रियंका गादी ने आशा बेहनों पर हुए लाड़ी चार्च का जिक्र किया उन्होंने कहा हमने सोन भद्र नरसंगार में पिर्दों में से एक रामराज कौन को भी टिकेट दिया इसी तरह आशा बेहनों ने कुरोना में बहुत काम किया लेकिन उन्हें बदले में पीटा गया उन्हीं में से एक पुनम पांड़े को हमने टिकेट दिया कॉंग्र अपने पुष्टैनी गड़ अमेठी में एक बार फिर से दाउं लगाते हुए अमेठी जवदेशपुर सुरक्ष सीट से वेजय पासी अमेठी के तिलोई विदहान सभा से प्रदीप सिंगल जैसे कॉंग्रेस के दिगज नेताओं को टिकेट का उम्मेदवार खोशित किया ह जबकि सलोन से अर्चिन पासी, प्रताफगर से नीरश्त्र पाठी, इलहबाद उत्तर से अनुक्रह नारायन सिंग, इलहबाद दक्षिन से अलपना निशाद, जादपुर सुरक्षित से तनश्पुनिया गोट टिकेट का उम्मेदवार बनाये गया वही सुल्तानपुर के काधिपुर सुरक्षित से निकिरेश सरोज, आजमगर से प्रविन कुमार सिंग, पड्रोना से मनिश जाय सवाल, किदवाई नगर से अजे कपूर, और तब कोही राज से यूपी कॉंगरेस सद्दक्ष अजे कुमार ललू, खुद ताठ होगेंगे बता दें, एक तरफ प्रियंका गाधि ने जिस तरीके से महिलाओं पर भरोसा दिखा कर, पिडित लोगों के लिए आवाज उठाने वालों पर अपना भरोसा चताया, उसे उद्दपनेश की सियासक में एक अलग रुख मिल गया है, दरसल प्रियंका गाधि के इस बटवार देश दुनिया की ताजा तरीर खबरों से रूबर होने के लिए सब्सक्राइब कीजिए आपका अपना चैनल एंटी टीवी भारत